नमस्कार, हरियाणा शिक्षा विभाग के द्वारा घर से पढ़ाओ कार्यक्रम के तहत मैं पिंकी धनखड़, जेबीटी अध्यापिका, राजकीय कन्या प्राथमिक पाठशाला कुमासपुर सोनीपत से आज सबके बीच फिर से हाजिर हूँ। और आज का मेरा विषय सामाजिक अध्ययन का कक्षा-4 के लिए पाठ नंबर 17 आशियाना है। आशियाने का मीन्स होता है बेटा रहने का स्थान, कि हमें पता है मनुष्य घरों में रहता है, तो आज हम सोचते हैं कि ये पशु पक्षी कहाँ रहते हैं। इसी तरह से आज मैं आपको बताऊंगी पक्षियों का आशियाना। वैसे तो हमें पता है कि पक्षी घोंसले में रहते हैं, लेकिन हमारे हरियाणा राज्य के गुरुग्राम में सुल्तानपुर नेशनल पार्क स्थित है और यह नेशनल पार्क जिसमें कि 250 किस्म के पक्षी पाए जाते हैं, जिसमें स्थानीय और प्रवासी पक्षी हैं। प्रवासी पक्षी वो होते हैं बेटे जो दूसरे देशों से आते हैं। तो ये हमारे हरियाणा के ज़िले गुरुग्राम में स्थित है। ये हरियाणा का मानचित्र है जिसमें आप देख सकते हो ये कहाँ पर स्थित है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान है ये पक्षियों के लिए एक स्वर्ग है। यहाँ पर यूरोप, साइबेरिया, मध्य एशिया, क्योंकि वहाँ बहुत ठंड हो जाती है और वहाँ की झीलें जम जाती हैं, जिसके कारण ये पक्षी सितंबर के महीने में हमारे हरियाणा राज्य में आने शुरू हो जाते हैं और ये गर्मियों में जब गर्मी शुरू होएंगी वापस चले जाएंगे। इस राष्ट्रीय उद्यान में, नेशनल पार्क में जो जो हमारे पक्षी पाए जाते हैं बेटा, जिसमें कठफोड़ा, नीलगिर, गिलहरी, बाज, अंधा बगुला, घोघिला, कोयल, बत्तख, जलमुर्गा, उल्लू, जंगली मैना, गोर बसेरा जैसे पक्षी पाए जाते हैं। तो इतने सारे पक्षियों का ये बसेरा जिसमें कि ये अपना जीवन यापन करते हैं, आज़ादी से घूमते फिरते हैं। तो इन पक्षियों के बसेरे को देख के आपको कैसा लगा? इसके साथ ही हम सबको एक प्रण भी करना चाहिए कि हमारे आसपास जो पक्षी हैं हम उन्हें बचाएं और उनको दाना पानी दें। अब मेरी वीडियो आपको कैसी लगी देखना।